Hello friends, welcome back to NCERT Mantra. आज की वीडियो में D T plus B TGT social science male की एक्सपेक्टेड Cut off को लेकर बात की जाएगी। हालांकि एक्सपेक्टेड Cut off पर पहले भी वीडियो आ चुकी है, लेकिन जो आज की वीडियो है वो चैनल पर जो पोल कराया गया था उसी पर मतलब वो पोल देखने के बाद ये वीडियो बनाई जा रही है, तो इससे कहीं ज़्यादा अंदाज़ा लग पाएगा Cut off का। साथ ही मैं आपसे एक और इम्पॉर्टेंट बात करना चाहती हूँ, कई बार वीडियो लेट हो जाती है, तो जब वीडियो लेट होती है तो आप कमेंट करने से पहले ज़रा ये सोच लें कि मैम भी एक इंसान है और उनके साथ भी कुछ हेल्थ इश्यूज़ या कुछ पर्सनल प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। आप सिर्फ कमेंट करना शुरू कर देते हैं बिना सोचे समझे, तो आगे से इस चीज़ का ध्यान रखें। एनीवेज, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम 2017 में बात करेंगे कि टोटल वैकेंसीज़ कितनी थी और Cut off कितनी गई थी। तो बात करें हम टोटल वैकेंसीज़ की, तो 303 टोटल वैकेंसी थी, जिसमें जनरल कैटेगरी में टोटल वैकेंसीज थी 163, ओबीसी 62, एससी 32 और एसटी कैटेगरी में वैकेंसी थी 46। और Cut off की बात करें तो जनरल कैटेगरी की जो Cut off है वो 86 गई थी, ओबीसी की 71.75, एससी 83 और एसटी 74। ये जो आपकी Cut off है ये फाइनल Cut off नहीं है, ये डोजर फिल करने वाली Cut off है। और आप ये जानते हैं कि डोजर अपलोड करने के लिए डबल ट्रिपल कैंडिडेट्स को बुलाया जाता है। मान लीजिए फॉर एग्जांपल अगर 100 वैकेंसी है तो लगभग 300 कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा डोजर अपलोड करने के लिए, या फिर दो सौ, दो सौ पचास कैंडिडेट्स को, ठीक है। तो ये डोजर फिल करने वाली Cut off है जिसमें बच्चों को डोजर अपलोड करने के लिए बुलाया गया था। फाइनल Cut off जो है इससे 5 या 6 नंबर हमेशा ज़्यादा रहती है। तो ये आपकी जो Cut off है ये 2017 की थी। बात करें इस साल की तो पहले हम पोल देख लेते हैं। फर्स्ट शिफ्ट को लेकर पोल कराया गया था जिसमें 875 बच्चों ने वोट किया था। इसमें लगभग आपके 66% बच्चों ने ये कहा कि उनके मार्क्स 105 या उससे कम है, ठीक है, और जिसमें मेजोरिटी 90 से 100 के बीच है, ठीक है। 54% बच्चों के जो मार्क्स है वो 90 से 100 के बीच है और 66% बच्चों के मार्क्स 105 या उससे कम है। बाकी अगर 115 या उससे ज़्यादा की बात करें तो 14% बच्चों के मार्क्स हैं। लेकिन जैसे कि आप जानते हैं कि 200 क्वेश्चंस किसी को भी याद नहीं रह सकते, तो अगर आप अपने 115 नंबर गैस कर रहे हैं तो ये कम से कम कम होके ज़्यादा भी नहीं तो 107 या 108 तक पहुंच जाएंगे। क्योंकि आप कोई आ, कोई मतलब ऐसा तो है नहीं ना कि आप 200 के 200 क्वेश्चन आप याद कर पाएंगे, बिल्कुल नहीं हो सकता किसी के साथ भी। तो कई बार ऐसा होता है कि आ, किसी क्वेश्चन के आंसर को लेकर हम डाउट में रहते हैं तो हम अपना उसको सही मान लेते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो सही हो। तो ये जो बच्चों ने गेस किए कि हमारे इतने मार्क्स होंगे, उनसे लगभग 4 या 5 नंबर आपके कम ही होंगे, ठीक है। तो टोटल बात यह है कि 66% बच्चों ने ये कहा कि उनके मार्क्स 105 या उससे कम हैं। सेकेंड शिफ्ट की बात करें तो सेकेंड शिफ्ट में लगभग 1000 बच्चों ने वोट किया और इसमें लगभग 70% बच्चों ने ये कहा कि उनके नंबर 105 या उससे कम है, ठीक है। फर्स्ट शिफ्ट में 66% बच्चों ने बोला कि उनके 105 या उससे कम है। सेकेंड शिफ्ट में 70% बच्चों ने ये कहा कि उनके 105 या उससे कम नंबर है।
और थर्ड शिफ्ट की बात करें तो लगभग एक हज़ार एक सौ ग्यारह सौ बच्चों ने वोट किया और 68 परसेंट बच्चों ने ये कहा कि उनके मार्क्स 105 या उससे कम है। तो मेजोरिटी जो है वो कहीं ना कहीं 90 से 105 के बीच है। ये तो आपको समझ में आ ही गया होगा, ठीक है। जो बच्चों के जो नंबर बन रहे हैं वो नब्बे से 105 के बीच में बन रहे हैं और 115 वाले बच्चे तो बहुत बिल्कुल मतलब गिने चुने होंगे, आप ये मान लें, ठीक है। 115 नंबर जो बच्चे बता रहे हैं वो बहुत कम होंगे संख्या में। और फाइनल जो मार्क्स है आपको पता है अभी नॉर्मलाइजेशन भी होगा, जो शिफ्ट थोड़ी हार्ड होगी, जो ईजी होगी, उनके मार्क्स नॉर्मलाइज होंगे और फाइनल मार्क्स आपके थोड़े ऊपर नीचे होंगे। तो मेरे अकॉर्डिंग फाइनल Cut off क्या रह सकती है तो वो देख लेते हैं। तो अगर हम कंपैरिजन करें 2017 और 2021 की, तो 2017 में जनरल की एक सौ वन सिक्सटी थ्री वैकेंसी थी और Cut off 86 पे गई थी। अब जो जनरल की जो वैकेंसी है वो 100 से भी ज़्यादा बढ़ चुकी हैं इस साल, मतलब 163 में अगर हम 100 प्लस करें तो 263 होता है, तो 100 से भी ज़्यादा वैकेंसी प्लस हुई हैं। तो जनरल की जो Cut off है वो 92 टू से 97 के बीच रहेगी। फिर भी मैंने जनरल की Cut off क्यों ज़्यादा बताई है, क्योंकि 2017 के कंपैरिजन में 2021 में पेपर थोड़ा सा ईजी था, ये आप मानेंगे। 2017 का जो पेपर था वो काफ़ी टफ था, 2021 का जो था उससे कंपैरेटिवली ईजी था। तो मेरे हिसाब से जो जनरल की Cut off है वो 92 से 97 के बीच में रहेगी। ओबीसी की जो वैकेंसी है वो लगभग वो मतलब लगभग डबल हो चुकी हैं, पहले 62 थी, इस बार 116 हो चुकी हैं, लगभग डबल हैं। तो ओबीसी की Cut off मुझे नहीं लगता ज़्यादा रहेगी, फिर भी ये 84 से 88 के बीच में कहीं रह सकती है, थोड़ा सा और कम भी जा सकती है, लेकिन मेरे हिसाब से 84 से 88 के बीच कहीं ओबीसी की Cut off रहेगी। बात करें एससी की, तो देखिए एससी कैटेगरी में वैकेंसी कम हुई है, पहले 32 थी, इस बार 21 है। तो एससी कैटेगरी की जो Cut off है वो ओबीसी से भी ज़्यादा रह सकती है और मेरे हिसाब से 90 से 95 के बीच में कहीं रहेगी। बात करें एसटी की, तो एसटी की वैकेंसी भी पिछले साल से तो बहुत ही ज़्यादा कम हो चुकी है, सिर्फ दो वैकेंसी हैं इस बार एसटी कैटेगरी में। तो एसटी कैटेगरी में जो Cut off है वो आपकी 90 से 95 रह सकती है और मुझे ऐसा लगता है कि इस बार एससी एसटी कैटेगरी में जो Cut off है वो ओबीसी कैटेगरी से थोड़ी सी ज़्यादा रहेगी। और एक चीज़ मैं आपको ये बता दूँ, ये जो मैंने Cut off का जो ये प्रेडिक्शन किया है ये आपका डोजर फिल करने वाली Cut off है, ये फाइनल नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए मैंने कहा है कि जनरल की Cut off 92 से 97 के बीच में रह सकती है, ठीक है। तो फाइनल अगर आपके मान लीजिए Cut off 92 रही तो फाइनल आपकी Cut off रहेगी लगभग 97 98 तक, ठीक है। और अगर 97 Cut off रही डोजर फिल करने वाली तो आपकी फाइनल Cut off लगभग 103 104 तक जा सकती है, ठीक है। तो ये जो Cut off है ये आपकी डोजर फिल करने वाली है। मेरे अकॉर्डिंग जो TGT social science male 2021 2021 की जो एक्सपेक्टेड Cut off रहेगी वो ये रहेगी। इसमें आप प्लस टू माइनस टू कर सकते हैं, इतना तो वेरिएशन हो ही जाता है, लेकिन मोटा मोटा मेरे हिसाब से Cut off यही रहने वाली है। तो ये थी आज की वीडियो। अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं वीडियो कैसी लगी। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.